So hello friends, welcome in YourPhysicsClass. आज हम वीडियो लेके आ रहे हैं question and answer type video. ये चैप्टर सुपरपोजिशन ऑफ waves के ऊपर में है। ये वीडियो स्पेशली स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के लिए है जो महाराष्ट्र बोर्ड की एग्ज़ाम देने वाले हैं 2024 के अंदर में। तो चलो बिना देरी के शुरू कर देते हैं क्वेश्चन एंड आंसर वाला ये वीडियो। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन ये रहेगा, what are the properties of, uh, progressive waves? What are properties of progressive waves? देखिए ये जो वीडियो है हमारा वो डायरेक्ट आ रहा है, अनकट वीडियो है, ठीक है। और ये जैसे आप इसको देखेंगे ना तो साथ साथ आप आंसर लिखना भी सीख लोगे, मैट्रिक्स भी बताऊंगा how to write answers, और साथ ही साथ हम लिखते भी जाएंगे, ठीक है ना। नहीं तो क्या होगा, जैसे एक पीडीएफ मिलती है क्वेश्चन एंड आंसर की, that is, uh, very difficult to memorize all things, लेकिन मेरे साथ मैं पढ़ाई करते करते मैं एकदम लाइट और इजी तरीके से मैं आपको ये सब कुछ प्रिपेयर करवा देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले प्रेजेंटेशन का पार्ट है हमारा, तो प्रॉपर्टीज ऑफ प्रोग्रेसिव वेव, तो आंसर में हमने लिखना चाहिए properties of progressive waves, okay, progressive waves, ठीक है। तो नंबर वन, पहली प्रॉपर्टी क्या है, सभी पार्टिकल जो मीडियम में के जो पार्टिकल है, जब आपका वेव पास होगा, प्रोपोगेट होगा किसी मीडियम में से, तो वो मीडियम के जो पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट होंगे। तो वाइब्रेट होते वक्त वो क्या परफॉर्म करते, दे परफॉर्म एस एच एम। तो मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, all vibrating, vibrating particles of medium perform S H M. Okay, जब ये प्रोग्रेसिव वेव मीडियम में से जाता है तो सभी पार्टिकल्स मीडियम के एस एच एम परफॉर्म करते, सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म करते। साथ ही साथ इन सभी का एम्पलीट्यूड, पीरियड और फ्रीक्वेंसी सेम रहता, तो ये भी इसकी प्रॉपर्टी बनेगी, है ना। तो इसको भी हम लिखते थे एज अ प्रॉपर्टी। तो हम बोलते हैं ऑल वाइब्रेटिंग पार्टिकल्स, पार्टिकल के बारे में हमेशा ऐसा ही जिक्र करना, ऑल वाइब्रेटिंग पार्टिकल्स, किसके पार्टिकल्स, ऑफ मीडियम, ठीक है, ये कॉमन लाइन हमारी है, ठीक है ना। Vibrates, vibrates with same amplitude, amplitude same होना चाहिए उनका, same amplitude, frequency and period, okay, ये सब सेम सेम रहेगा। गौर से देखो हम क्या लिख रहे हैं, we are writing properties. What is, what is mean by that? तो जो भी आपको मालूम है प्रोग्रेसिव वेव के बारे में वो प्रॉपरली यहाँ पर हम लिख रहे हैं। These are called properties. Vibrating particle का phase particle to particle change हो रहा है, ठीक है ना। हर पार्टिकल का फेज डिफरेंट आपको मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो हम यहाँ लिख लेते हैं the phase Phase changes, changes कैसे चेंज हो रहा है, बराबर है, कैसे हो रहा है, from one particle to another, from one particle to another, ठीक है। चलिए एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल वो फेज चेंज कर रहा है। तो मेरा ये क्वेश्चन आमतौर पे कितने मार्क के लिए पूछा जाएगा, ये दो मार्क के लिए पूछा जाएगा। तो I suppose to write four points there, चार पॉइंट्स मैंने लिखनी चाहिए। लेकिन अगर मैं चार ही पॉइंट लिखूँ तो मुझे थोड़ा सा मज़ा नहीं आएगा। अगर मैं एक्स्ट्रा और एक पॉइंट लिख लेता हूँ तो दैट विल बी बेनिफिटेड। समझ लीजिए मुझे कोई एक आध पॉइंट ढंग से याद नहीं आया और मैंने गलत कर दिया या मुझे समय पे याद ही नहीं आया, तो ऐसे में हमारा एक पांचवा पॉइंट जो है वो हमें सेव कर लेगा, बरोबर है। तो चौथा पॉइंट हम यहाँ पर लिखेंगे कि ये जो वेव है प्रोग्रेसिव वेव, ये एनर्जी प्रोपोगेट करती जो वेव का मुख्य फंक्शन है। तो हम लिख लेते हैं दीज waves क्या करें, ट्रांसपोर्ट एनर्जी, ये एनर्जी ट्रांसपोर्ट कर रही है ये वेव, ठीक है ना। और एक पॉइंट लिख लेते हैं आखिरी में, राइट। अब ये जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा रहेगा वो ऐसा कुछ रख सकते हैं कि जो प्रोग्रेसिव वेव है वो दो प्रकार की होती है, कौन सी, एक लॉन्जिट्यूडनल और एक ट्रांसवर्स। यस, हम ये भी डाल देते हैं प्रोग्रेसिव waves या दीज waves भी बोल सकते हैं आप। कैसे होती है, are of two types, are of two types, दो टाइप्स की होती है, ठीक है। नंबर वन कौन सा है हमारा, लॉन्जिट्यूडनल वेव, लॉन्जिट्यूडनल वेव, और दूसरा प्रकार हमारा रहेगा ट्रांसवर्स waves, ठीक है। तो ये दो प्रकार है। देखिए मैंने कुल फाइव पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं, एकदम छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, इजी टू रिमेंबर है, और इस तरह से हम यहाँ पे दो मार्क लेते हैं। और मार्किंग स्कीम यहाँ पे कुछ इस प्रकार से रहेगी, गौर करना। इसके ऊपर आपको आधा मार्क मिलेगा, इसके ऊपर भी आधा मार्क मिलेगा, राइट। ये वाला पॉइंट भी आधा मार्क का, ये वाला पॉइंट भी आधा मार्क का, और ये एक्स्ट्रा पॉइंट है, बरोबर है। तो एक्स्ट्रा पॉइंट के लिए नो मार्क्स, लेकिन अगर कोई एक आध पॉइंट आपका गलत हो जाता है तो एक्स्ट्रा पॉइंट को काउंट करके इसको कंसिडर किया जाएगा। तो फिर यहाँ पे मार्क आपके बनते हैं टोटल दो मार्क। तो बोर्ड में इस प्रकार से आपका वैल्यूएशन इस क्वेश्चन के लिए होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ।
हाँ, तो चलिए सेकंड क्वेश्चन हमारा है, explain reflection of transverse wave from denser medium and rarer medium. तो यहाँ पर हमें बारी बारी डेंसर और रेयरर मीडियम से रिफ्लेक्शन समझाना है ट्रांसवर्स वेव का। देखिए यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं लेते हैं, दो मार्क का सवाल है, एक मार्क के लिए एक टॉपिक रहेगा। फ्रॉम डेंसर मीडियम जो रिफ्लेक्शन बताएँगे वो एक मार्क का रहेगा और फ्रॉम रेयरर मीडियम जो आप एक्सप्लेन करोगे वो एक मार्क का रहेगा। तो इस प्रकार का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे रहेगा। तो सबसे पहले हम बताएँगे डेंसर मीडियम से कैसे रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। तो मान के चलिए कि हमारे पास में एक क्रिस्ट है, जैसे कि अभी इस डायग्राम में मैं आपको दिखा रहा हूँ, this is a crest we have, और ये क्रिस्ट आगे जाके किसी एक मीडियम के ऊपर गिरने वाला है। तो ये हमारा डेंसर मीडियम है जो मैं इस प्रकार के, आ, इससे बता रहा हूँ। तो ये जो ट्रा-, क्रिस्ट है मेरा, ये आगे बढ़ के जाएगा, ये स्ट्रिंग के ऊपर मैंने डेवलप किया, आगे जाके एक समय में ये इसी मीडियम को आके टकराएगा, ठीक है ना। जो मीडियम यहाँ पे बना रहे इसको जाके टकराएगा कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ तक तो सीधा आ गया वो, और फिर यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ टकराया। तो जब ये टकराएगा ना यहाँ, एक मिनट मैं पेन चेंज कर लेता हूँ। अब देखो इस पॉइंट पे जो रेड स्पॉट मैंने बताया, इस रेड स्पॉट के ऊपर में जो पार्टिकल है, वाइब्रेटिंग पार्टिकल जो है मीडियम के स्ट्रिंग के, वो अपवर्ड फोर्स एग्जर्ट कर रहा है। कर रहा है कि नहीं देखो, ये अपवर्ड फोर्स एग्जर्ट कर रहा है ये डायरेक्शन के अंदर में, राइट। जब वो फोर्स अपवर्ड एक्ट करेंगे उसी वक्त में जो रिएक्शन फोर्स देंगे डेंसर मीडियम के पार्टिकल, वो डाउनवर्ड रहेगा, कुछ इस प्रकार से। तो आपका ये रिएक्शन फोर्स है और ये जो ऊपर में दिया हुआ रेड वाला जो था ये आपका फोर्स है जो एग्जर्ट किया, आ, स्ट्रिंग के पार्टिकल ने उस डेंसर मीडियम के ऊपर में, ठीक है ना। तो डायग्राम क्लियर समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब इस रिएक्शन फोर्स की वजह से क्या हो जाता है, जो पार्टिकल ऑफ मीडियम है वो नीचे की तरफ चले जाते हैं, और नीचे की तरफ जाने की वजह से आपका जो आप रिजल्टेंट वेव है आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कुछ इस प्रकार से बन जाता है, कुछ ऐसे, ठीक है। अब ये देखिए नीचे की तरफ चला गया है ना। तो जो क्रेस्ट था यहाँ पर, अब यहाँ पर रिफ्लेक्ट होके वापस जा रहा है, ये आगे जा रहा था, अब ये वापस आ रहा है, ये रिफ्लेक्टेड वेव है, तो अब ये ट्रप बन के जा रहा है। तो यहाँ पे गिरा तो क्रेस्ट था, है ना, और वापस आ रहा है ट्रप बन के वो वापस जा रहा है। तो डायग्राम आपको समझ में आ गई। तो डायग्राम के बाद में हम इसको लिखते कैसे चला वो भी देख लेते हैं। चलिए पहला पॉइंट हमारा यहाँ पे रहेगा कि जब कोई क्रिस्ट है ना, when Crest of transverse wave क्या कर रहा है ये? फॉल हो रहा है, फॉल्स ऑन, कहाँ पे फॉल हो रहा है? डेंसर मीडियम पे, boundary of denser medium, denser medium, ठीक है। तो क्या होना चाहिए? वाइब्रेटिंग पार्टिकल्स, जो मीडियम के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वेव वाले, वो वाइब्रेटिंग पार्टिकल होते हैं। वाइब्रेटिंग पार्टिकल्स ऑफ क्या, ऑफ कौन से? रेयरर मीडियम वाले है ना, या वेव वाले। वेव क्या कर रहे हैं वो? दे एक्सर्ट फोर्स, है ना, they exert force on particles of denser medium, particles of denser medium, medium, ठीक है। तो देखो जब ये इसके ऊपर में कोलाइड हो रहा है ना यहाँ पर, यहाँ, तो यहाँ पे आपने जो रेड कलर का जो एरो दिख रहे हैं वो, वो जो है यहाँ पे रेड कलर का एरो दिख रहा है, वो बता रहा है कि वो फोर्स एक्सर्ट कर रहा अपवर्ड डायरेक्शन में। लेकिन जो डाउनवर्ड आपको एरो दिख रहा है ना यहाँ पे ग्रीन कलर का, वो बता रहा है कि नॉर्मल रिएक्शन उसे उतना ही मिल रहा है। तो हमें ये बताना पड़ेगा कि वो सेम नॉर्मल रिएक्शन इसे मिल रहा है। तो सेकंड पॉइंट में हम इस बात को कवर कर लेते हैं। As particles of denser medium कैसे होते हैं वो? They are not free to move. Okay, so particles of denser medium are not free to move. Okay, क्योंकि वो बंधे हुए होते हैं स्ट्रॉन्ग मॉलिकुलर फोर्स से, तो वो फ्री टू मूव नहीं होते, they are not free to move. Hence exert strong reaction, है ना, या equal and opposite reaction, equal and opposite reaction. इससे क्या होगा? इससे क्या होगा? As a result phase change होगा, phase changes by 180 degree, thus crest is reflected as trough. ठीक है, तो इस प्रकार से क्रेस्ट जो है वो ट्रफ बन के रिफ्लेक्ट हुआ। अब हम तीसरा पॉइंट इसमें जोड़ेंगे, when trough falls on denser media या medium, then it is reflected as crest, okay, and phase changes by 180 degree, या वो तो फेज 180 डिग्री से चेंज होना ही है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे फर्स्ट पार्ट कर दिए, तो दिस कैरीज 1 मार्क, ठीक है। इतने पार्ट पे आपको 1 मार्क मिल रहा है। गौर से देखना, सेम बात मैं अभी दोबारा लिखने जा रहा हूँ, सेम टू सेम चीज। तो मुझे करना क्या है अभी, अब मैं रेयरर मीडियम के बारे में लूँगा, तो मैं आप ही के सामने इसे कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, जरा गौर करना। ये इसलिए कर रहा हूँ मैं कि यही सेम वर्डिंग्स आपको एग्जाम में रीराइट करना है, ताकि आप इसके जो क्या बोलते हैं याद करने का जो झंझट है वो आपके ऊपर न रहे और आप बड़ी आसानी से इसका आंसर लिख सके। तो देखिए ट्रिक देखिए अपनी अपनी कि यहाँ पर हम लिख रहे हैं रिफ्लेक्शन, जैसे ऊपर में तो हम ऑलरेडी लिख चुके थे, आ, नहीं यार नहीं लिखे थे, हम लिख लेते हैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिफ्लेक्शन ऑफ टी डब्ल्यू, मतलब transverse wave from denser medium. ये नहीं लिखा था हेडिंग, जो जरूरी था अभी लिख दिया मैंने। अभी यहाँ पे हेडिंग देंगे reflection of transverse wave from rarer medium. Okay, अब रेयरर मीडियम से रिफ्लेक्शन होते वक्त क्या होता है, when crest of transverse wave बरोबर फॉल्स ऑन। अब मैं एक काम करूंगा, ये जो डेंसर लिखा हुआ है मैं इसे करेक्ट कर लेता हूँ। इसकी जगह पे देखो डेंसर जहाँ भी वर्ड आपको दिखाई दे रहा, यहाँ भी डेंसर वर्ड दिखाई दे रहा, मैं डेंसर वर्ड को हटा दिया और डेंसर को रिप्लेस कर रहा हूँ रेयरर मीडियम से। ये लीजिए rarer medium. Vibrating particle of wave exert force, देखो ये बोल रहे कि ये एक्सर्ट फोर्स कर रहे on the particles of rarer medium. जी हाँ, ये बात सही है। तो ये मैंने देखो यहाँ पे क्या क्या चेंजेस किए, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ चेंजेस को। मैंने यहाँ पे जो है रेयरर मीडियम डाल दिया, देखो इस प्रकार से। यहाँ पहले डेंसर मीडियम था, अभी मैंने यहाँ पे रेयरर मीडियम कर दिया। वापस से सेकंड पॉइंट यही से ले लेते हैं हम, जो हमारा प्रीवियस आंसर था उसी का सेकंड पॉइंट ले रहे हैं हम। देखो ये एक ही आंसर हम कैसे बना रहे हैं, इसको मैं डुप्लीकेट कर दिया और लीजिए इसको भी लेके आ जाता नीचे में, ये लो, ये सेकंड पॉइंट हमारा, ठीक है। यहाँ भी आपको डेंसर मीडियम नज़र में आ रहा है, ये डेंसर को हटा दीजिए और कहाँ पे डेंसर दिखाई दे रहा है वो देख लो, और, और ठीक है एक जगह पे दिखा मुझे, तो इसको मैं बदल देता हूँ, रेयरर मीडियम कर देता हूँ, rarer medium, particles of rarer medium, right, particles of rarer medium are not free to move, right.
बराबर है, ये तो गलत हो गया ना, बिल्कुल गलत हो गया। They are free to move, तो मैं यहाँ से ये निकाल दिया, नॉट निकाल दिया मैंने। देखो मैंने क्या क्या चेंजेस किए, यहाँ पे नॉट था वो हटा दिया मैंने, यहाँ पे रेरर बना दिया डेंसर को। They are free to move, hence do not exert. अब ये एक्सर्ट बोल रहा, हम बोलेंगे डू नॉट एक्सर्ट, तो हम यहाँ पे बोलते हैं डू नॉट, ये वर्ड डालना होगा यहाँ पे, do not exert equal and opposite reaction. As a result phase, phase change नहीं होता, as a result no phase change occurs बोल सकते हैं आप। एज अ रिजल्ट, तो मैं यहाँ पर थोड़ा बोल देता हूँ नो फेज चेंज, तो चेंजेस जो है मैं यहाँ पे देता हूँ। हाँ ऐसा देखो यहाँ पे थोड़ा अरेंजमेंट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, नो फेज चेंज ऑकर्स, तो मुझे यहाँ पे जो चेंज है ये थोड़ा सा सरका देता हूँ यहाँ पे, और अब हम लिखते हैं no phase change occurs, phase change नहीं हुआ। The crest is reflected as a crest, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, crest, no phase change. Crest का क्रिस्ट ही जाएगा, क्रिस्ट का ट्रफ इसलिए बना था क्योंकि उसको इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे क्योंकि रेयरर मीडियम में इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन नहीं दे सकता, उसकी कैपेसिटी नहीं है due to weak intermolecular force, that is why crest जो है क्रिस्ट ही रिफ्लेक्ट होगा। जो थर्ड पॉइंट हमने यहाँ पे लिखा था देखो व्हेन ये वाला, इसको भी मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। चलो इसको भी हम बना लेते हैं डुप्लीकेट, और ये भी हम डाल देंगे नीचे की तरफ, सबसे नीचे हमारा अभी ये तीसरा पॉइंट। जब ट्रफ आ रहा है, trough falls on the denser medium, then it is reflected as a trough. Okay, यहाँ पे भी क्या चाहिए, अभी हम ये चेंज कर रहे हैं, यहाँ पे ट्रफ लिख रहे हैं, देख लो यहाँ भी हम चेंज को हाईलाइट कर रहे हैं, ये लीजिए यहाँ पे ट्रफ बनाया। तो जो ऊपर का आंसर है वही यहाँ पे लिखा गया है विथ स्लाइट चेंजेस, ठीक है ना। तो उम्मीद है आप मेरे साथ साथ लिख भी रहे होंगे, तो अपने अपने नोट्स बनाते जाना और जो मैं ट्रिक दे रहा हूँ उसको ख्याल में रखना और अन्य answers में भी उसका इस्तेमाल करते जाना है, ठीक है।